थ्री टू फाइव यूज़ करेंगे, डिस्टेंस होगा थर्टी फाइव। सो क्या मिल जाएगा हमें? MINIMUM SPANNING TREE मिल जाएगा। अब देख सकते हैं कि टोटल वेट कितना हुआ हमारे पास, तो ten plus fifteen plus twenty plus twenty five plus thirty five, that is only for one zero five units हो गए। अगर मान लीजिए आपने ये सिलेक्ट नहीं किया होगा और अगर कोई बोलता है मुझे मैंने वन फोर सिलेक्ट कर दिया, वन फाइव सिलेक्ट कर दिया, टू फाइव सिलेक्ट कर दिया, तो देख सकते हैं आप तीन ही एज में आपका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, thirty plus forty seventy, seventy plus fourteen होगा, that is one fifteen, and only three edge में वन फिफ्टीन हो जाएगा। और बाकी तो अभी वर्टेक्स थ्री बाकी रह जाता है, सिक्स बाकी रह जाता है, that is यहाँ पे MINIMUM SPANNING TREE हमें क्या बेनिफिट कर देगा कि हमें टोटल लेंथ जो आपका काम करना है वो बहुत मिनिमम होगा। Now here second example same है, अगर आप ट्राई करना चाहते हैं यहाँ पे तो क्या होगा, यहाँ पर जो एजेस आपको दिखाई दे रही है वो क्या है, वर्टिसेस है A B C D E F and G है। ए और बी के बिटवीन में कितना डिस्टेंस है, ट्वेल्व किलोमीटर्स का है, और what ever जो भी वेट दिया हुआ है। बी टू सी के बिटवीन में कितना है, ट्वेल्व है, बी टू डी के बिटवीन में टेन है, सी टू डी के बिटवीन में कितना है, फोर है। अब हम यहाँ पर ये पूरा रिप्रेजेंट कर रहे हैं ग्राफ में, तो ग्राफ कैसे बनेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं। Now here तो यहाँ पर हम ड्रॉ करना चाहते हैं वर्टेक्स ए, पहले वर्टेक्स ए के एडजेसेंट विथ है वर्टेक्स बी, बी के एडजेसेंट विथ है vertex C, C with vertex D, और D is also adjacent with vertex B. Again यहाँ पर ई वर्टेक्स था, now here A is adjacent with यहाँ पर जी वर्टेक्स है, G again adjacent with F है, F is now again adjacent with E है। ई जो था वो यहाँ पे हमारे पास जी के साथ भी एडजेसेंट है, ए के साथ भी एडजेसेंट है और अगेन बी के साथ भी एडजेसेंट है। Now here again F and D भी एडजेसेंट है हमारे पास। तो यहाँ पे वेट हमारे पास था ऑलरेडी, यहाँ पे ट्वेल्व था, टेन था, फोर था, twelve, six, fourteen, twenty, four, eight, six and six. अब हमारा टारगेट है यहाँ पे हमें सिलेक्ट करना है एजेस। तो देख सकते हैं आप पहले, पहले मैंने कौन सी एज सिलेक्ट की हुई है, यहाँ पर तो यहाँ पर फोर एज आपको जो वेट दिखाई दे रहा है फोर, वो कितना है, मिनिमम है। That is I would like to select the edge between C to D. Then second one is what, four से नेक्स्ट वेट वाला कौन सा है आपके पास, अगेन वो जी टू एफ है, उसका वेट भी कितना है हमारे पास फोर है। और ये दोनों एज बन के सर्किट भी नहीं बना रही है हमारे पास। अब नेक्स्ट उसके बाद वेट कितना है हमारे पास, एफ टू ई दिखाई दे रहा है यहाँ पर, और वो भी हमें सर्किट नहीं बना रही है। अब नेक्स्ट ट्वेंटी है, ट्वेल्व है, एट है, फोर्टीन है, सिक्स है, ट्वेल्व, टेन, तो सिक्स। तो अगेन नेक्स्ट कितना है हमारे पास, सिक्स है। तो हम यहाँ पर केबल डाल सकते हैं या यहाँ पर हम सी एन जी लाइन डाल सकते हैं। अब नेक्स्ट भी कितना है हमारे पास, अगेन ये देखो ये फोर बन के कोई सर्किट नहीं बना रही है। अभी नेक्स्ट यहाँ पर बिटवीन ई टू बी मिल रहा है, वो भी हमें सर्किट नहीं बना रहा है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे G F E D C B ये एजेस वर्टाइसेस सिलेक्ट हो गए हैं, लेकिन अभी हमारे पास ए वर्टेक्स सिलेक्ट नहीं हुआ है। That is हमें अगर बनाना है स्पानिंग ट्री तो क्या करना पड़ेगा, वो ए वर्टेक्स को भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब मान लीजिए अब नेक्स्ट एज में सिलेक्ट करने जा रहा हूँ, अगर मैं एट सिलेक्ट वाली एज सिलेक्ट करूँगा तो क्या हो जाएगा, ये फोर वाली एज सिक्स एंड एट वो तो सर्किट बना देंगी, तो हम हमें सिलेक्ट नहीं करना है। हम ट्वेंटी को बाद में देखते हैं क्योंकि उसके स्मॉलेस्ट वेट वाले कितना है हमारे पास अभी टेन है। अगर हमने टेन सिलेक्ट कर दिया तो क्या हो जाएगा, वो भी एक सर्किट बना देगा, तो वो भी हमारे पास पॉसिबिलिटी नहीं है। ट्वेल्व सिलेक्ट करेंगे तो भी वो एक सर्किट बना देगा, तो वो भी हमें पॉसिबिलिटी नहीं है। अब यहाँ पे हम ट्वेल्व सिलेक्ट कर सकते हैं ये एज, तो क्या होगा, यहाँ पे हमें कोई सर्किट नहीं मिलने वाली। That is ये क्या हो गया, पूरा आपके पास ग्राफ बन गया। और वो जो ग्राफ है A G A B C D E F and G, और जो हमने एजेस सिलेक्ट किए वो एजेस का टोटल कितना हो रहा है यहाँ पे हम देख सकते हैं। पहला फोर था ये वाला, सेकंड वाला ये भी फोर था तो प्लस फोर हुआ, थर्ड वाला ये सिक्स है, नेक्स्ट ये भी कितना है हमारे पास सिक्स है, अगेन ये भी सिक्स है हमारे पास, अगेन हमारे पास यहाँ पर ट्वेल्व है, तो आप देख सकते हैं four yes, again four yes, six yes, again ये सिक्स यस, ये सिक्स भी हो गया यस, और ये कितना हुआ फाइनली ट्वेल्व। तो ये सब का आप टोटल जो कर सकते हैं that is यहाँ पे टेन प्लस टेन ट्वेंटी, तो ये कितना मिलेगा आपको, that is this is known as a weight of a spanning tree. तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो कितना आंसर मिल रहा है आपको थर्टी एट। That is अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल जो सिलेक्शन हुआ है वो एजेस का सिलेक्शन that is आपको MINIMUM SPANNING TREE बन रही है, that is known as a Kruskal algorithms methods. अब हम नेक्स्ट जा रहे हैं प्रिम्स एल्गोरिदम के लिए। सेम जैसे क्रुस्कल एल्गोरिदम ने आपको MINIMUM SPANNING TREE बताया, वैसे आपको प्रिम्स एल्गोरिदम पर MINIMUM SPANNING TREE बताएगा। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है, first let T be any tree in a connected weightage graph G represented by two sets. That is हमारे पास कोई ग्राफ दिया हुआ है, वेटेज ग्राफ है, हम यहाँ से आपको ट्री का सिलेक्शन करते जाएँगे। ट्री का सिलेक्शन कैसे करना है, फर्स्ट स्टेप है हमारे पास start with vertex V zero. आप कोई भी वर्टेक्स स्टार्ट कर सकते हैं, हम पहला vertex call it is V zero. अब हमें क्या करना है, फर्स्ट ट्री बनाना है ओनली वी जीरो वर्टेक्स के साथ। सेकेंड स्टेप है हमारे पास कोई एज इवन डालना है हमें। एज कैसे डालेंगे, that is vertex V zero with adjacent with any vertex V one. अगर हमने ये एज डाल दिया है तो वो अब ट्री कौन सा कहलाएगा, tree equals to set V zero V one with even edge. Even edge क्या हो गए, between V zero to V one होगी। अब मान लीजिए हमने E one, E two, E three ऐसे एजेस हमें सिलेक्ट करनी है, तो नेक्स्ट एज कैसे सिलेक्ट करना है, next edge select E I J equals to what, V I V J in such a way that end vertex V I is in T. जो वन वर्टेक्स होगा वो टी में आएगा और दूसरा एंड वर्टेक्स होगा which is not in T. And second thing is what, the weight E I J होगा which is small as possible. कब तक जाना है आपको, whenever vertices of T equals to vertices of G हो जाए तब तक। अगेन रिपीट कर रहा हूँ मैं, प्रिम्स एल्गोरिदम के लिए आपको क्या करना है, पहले आपके पास होगा वेटेज ग्राफ जी, then आपको स्टार्ट करना है कोई एक ट्री को लेके। फर्स्ट ट्री क्या बोलेंगे हमें, वी जीरो वर्टेक्स सिंगल है। अब सेकेंड स्टेप में आपको वी जीरो जिसके जिसके साथ एडजेसेंट है वो we one या we to what ever, तो उसमें से वी जीरो we one को हमें ऐड करना है और कंडीशन क्या होनी चाहिए, जो वेट होगा V zero V one edge का वो मिनिमम होना चाहिए।
Then next ऐसे हमें एज सेलेक्ट करते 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 जाना है कि जिसकी कंडीशन होगी वन वर्टेक्स ट्री में होगा और second vertex does not belongs to tree. And then जो सेट ऑफ ट्री मिलेगी that is set of vertices in a tree which is equals to set of vertices in a graph G. आप यहाँ तक प्रोसेस कर रहे हैं, that means what, that is called a MINIMUM SPANNING TREE। जैसे हमने क्रुस्कल एल्गोरिथम ने क्या प्रोसेस किया, कोई भी एज ली, दूसरी एज ली, तीसरी एज ली, कंडीशन क्या थी, उसमें सर्किट्स नहीं बननी चाहिए। And then second is what, the weight of edges minimum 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 लेके लेके आपको जाना है। That is first minimum, उससे सेज लार्जेस्ट, उससे सेज लार्जेस्ट लार्जेस्ट करते करते आपको जाना है। कहाँ तक जाना है, व्हेनेवर ऑल द वर्टाइसेस, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है, होल विलेजेस है, V one, V two, V three, जो विलेजेस को हमने क्या रिप्रेजेंट किया हुआ है, वर्टाइसेस। अगर ये दो विलेजेस के बिटवीन में पाथ या पाइपलाइन पॉसिबल है तो उसका जो डिस्टेंस किलोमीटर हो सकता है, या उसकी जो पाइपलाइंस है तो उसका एक्सपेक्टेड कॉस्ट कितना है वो हम कॉस्ट भी लिख सकते हैं। ओके, तो सेम वही कॉन्सेप्ट के साथ, लेकिन थोड़ी बहुत अलग प्रोसेस है यहाँ पर प्रिम्स एल्गोरिदम दे। सो प्रिम्स एल्गोरिदम के लिए हम ग्राफ देखना चाहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ग्राफ दिया हुआ है आपको A B C D E F G, वही ग्राफ है जो हमने क्रुस्कल में सॉल्व किया था, लेकिन हम यहाँ पे मैंने आपको पहले बता दिया जो एडजेसेंसी मैट्रिक्स वाला केस था वही केस हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। अगेन आप एक बार फिर से देख सकते हैं एडजेसेंसी मैट्रिक्स के लिए। तो यहाँ पर हम देखना चाहते हैं, तो नाउ यार यहाँ पर वर्टाइसेस थे हमारे पास V one, V two, V three, V four, V five and V six. तो पहले आपका हम आपको क्या करना है, ये जो वर्टाइसेस है, जो एजेस है, वो एजेस के हिसाब से आपको फाइंड करना है एडजेसेंसी मैट्रिक्स। तो एडजेसेंसी मैट्रिक्स कैसे फाइंड करेंगे, अगर we one vertex दूसरे जो वर्टेक्स के साथ एडजेसेंट होगा तो वहाँ पर एजेस के लिए हम ज़ीरो वन पुट करेंगे और जहाँ पर नहीं मिलेगा उसके लिए हम क्या पुट करेंगे, ज़ीरो। तो अगेन आप देख सकते हैं वी वन we to के बिटवीन में एजेस है, यस, तो हमने यहाँ पे पुट किया है one. V one V three के बिटवीन में एजेस है नहीं, तो हमने यहाँ पे क्या पुट किया है, zero. Similarly V one V four के लिए हमने ज़ीरो पुट किया है, वी वन वी फाइव के लिए भी हमने वन पुट किया है because of there is an edge between V one to V five. अगर वी वन वी सिक्स के बिटवीन में एज है तो हमने यहाँ पे वन पुट किया है, बाकी सब यहाँ पर ज़ीरो है। तो यहाँ पर ये प्रिम्स एल्गोरिदम से हिसाब से हम देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो पूरा आपके पास ग्राफ दिया हुआ था वो ग्राफ का यहाँ पर एडजेसेंसी मैट्रिक्स दिया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ए वर्टेक्स है वो किसके साथ एडजेसेंट है, यहाँ पर ए वर्टेक्स जी के साथ एडजेसेंस है विथ 20, ए वर्टेक्स ई के साथ है विथ 14, ए वर्टेक्स बी के साथ विथ 12। तो यहाँ पर 0 है, ए विथ नहीं है, 12 है, ए सी के साथ एडजेसेंट नहीं था, that is there is a no path between A to C. So यहाँ पे हमने सिंबल लिया, यहाँ पे इन्फिनिटी लिखा हुआ है। सिमिलरली ए टू डी में भी हमने इन्फिनिटी लिखा हुआ था क्योंकि यहाँ पर ए टू डी के बिटवीन में भी पाथ नहीं है। ए टू ई के बिटवीन में कितना है पाथ, तो 14 है, तो यहाँ पर 14 क्या रिप्रेजेंट कर सकता है, किलोमीटर भी रिप्रेजेंट कर सकता है। सेकेंड थिंग, वहाँ पे जो कॉस्ट होगी that is a 14,000 या वन लाख फोर्टी थाउजेंड या what ever, जो भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगेन ए टू जी के बिटवीन में भी कितना है, 20 है, तो यहाँ पर हमने 20 रिप्रेजेंट किया है। According to Prim's algorithm what, first of all you have to select any one vertex. यहाँ पे हमने ए वर्टेक्स सिलेक्ट किया हुआ है। अब ए वर्टेक्स that is आप जो एडजेसेंसी मैट्रिक्स है वहाँ पे आप अगर हम डायरेक्टली ग्राफ में देखेंगे तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा क्योंकि ए वर्टेक्स के साथ है 14 के साथ, 12 के साथ, 20 के साथ, तो यहाँ हमें 12 कितना मिल रहा है, मिनिमम मिल रहा है। तो हमने क्या सिलेक्ट कर दिया अभी, ए टू बी एज डाल दी, that is अब हमारा ट्री क्या हो गया, tree T equals to vertex A B with edge A to B. अब हम हमारे पास ट्री में दो वर्टाइसेस हो गए ए एंड बी, तो अब यहाँ पे एडजेसेंसी मैट्रिक्स में आप दो रो देख सकते हैं, A row and B row. अब A row and B row दोनों में से आपको मिनिमम क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर 6 दिखाई दे रहा है। सो that is अब हमने नेक्स्ट क्या सिलेक्ट किया, A B one edge then B to E second edge select किया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम ए एज में क्या है हमारे पास, 0 12 infinitive infinitive 14 infinitive 20। B as में क्या है हमारे पास, 12 0 12 10 6 इन्फिनेटिव इन्फिनेटिव। अब हमारे पास तीसरा वर्टेक्स आ गया है ई, और ई में क्या है, 14 6 0 infinitive infinitive 0 6 and 8। तो अब हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या होगा, जो मिनिमम दिखाई दे रहा है आपको वो 6 है। नाउ यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमने 6 कौन सा सिलेक्ट किया, between E to F, between E to F, that is हमने यहाँ पर बिटवीन ई टू बी वाला सिलेक्ट नहीं किया हुआ है, because of अगर आप ये सिलेक्ट कर देते तो अगेन क्या हो जाती, सर्किट बन जाती, तो वो तो हमारे पास पॉसिबिलिटी नहीं है। So that is again next हमारा टारगेट होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ए में कितना था मिनिमम, 12 था, बी में 6, ई में भी आपको मिल रहा है 6, और वो कौन सी वर्टेक्स मिला आपको नया, एफ। तो अब हमारे पास टोटल कितने वर्टेक्स हो गए, 4 वर्टाइसेस हो गए।
अब ये फोर वर्टाइसेस के साथ में हम यहाँ पर A B E and F उसमें से हम मिनिमम देख सकते हैं। अगर हमारे पास ये मिनिमम हो गया तो कितना मिल रहा है आपको? पहली रो में तो ट्वेल्व था, फोर्टीन था नेक्स्ट, सेकेंड रो में सिक्स है, टेन है, ट्वेल्व है, थर्ड ई रो में सिक्स है, नेक्स्ट सिक्स है, एट है, एफ में कितना मिल रहा है आपको? फोर मिल रहा है। That is again मैं आपको बता दूं, हमारे पास ट्री कैसे सिलेक्ट करनी है आपको, we zero vertex पहले सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद में हमें we one vertex select करना है। कैसे सिलेक्ट करना है? जो V zero V one edge मिलेगी वो एज हमें क्या लेनी है? मिनिमम लेनी है। अगर हमने we zero we one दो वर्टेक्स सिलेक्ट कर दिया है तो अब हमें तीसरा वर्टेक्स सिलेक्ट करना है। तो कैसे सिलेक्ट करना होगा? We zero या we one, वो दोनों में से कोई एक वर्टेक्स वो we three के साथ एडजेसेंट होना चाहिए, और अगर वो एडजेसेंट मिल रहा है तो उसका वेट कितना होना चाहिए? मिनिमम वेट होना चाहिए। अगर हमने यहाँ पर ए बी सी तीन वर्टेक्स सिलेक्ट कर दिए तो फोर्थ वाला डी वर्टेक्स कैसे सिलेक्ट, या डी या what ever जो भी वर्टेक्स कैसे सिलेक्ट करना होगा हमें, जो वर्टेक्स की एज वो ट्री की edge that is A B C के साथ एडजेसेंट होनी चाहिए, और सेकंड थिंग क्या होना चाहिए, वो मिनिमम होना चाहिए। तो अब हमारे पास नेक्स्ट क्या आएगी, हम देख सकते हैं यहाँ पर A B C D E F G था, उसमें से फोर हमें मिनिमम मिल गया है। तो अब यहाँ पे कौन सा वर्टेक्स बाकी है वो आप देख सकते हैं। ए वर्टेक्स सिलेक्ट हो गया है, यस, बी भी सिलेक्ट हो गया, यस। अब हमारे पास दो C and D and last वाला जी रिमेनिंग है। That is अब हमारा टारगेट क्या होगा, ए रो में देख सकते हैं आप, बी रो में देख सकते हैं आप, E row and F row में देख सकते हैं। तो जो मिनिमम मिल रहा है वो मिनिमम आपको सेलेक्ट करना है। तो आप नेक्स्ट मिनिमम क्या मिलेगा आपको, एफ रो में सिक्स, डी रो में आपको कितना मिल रहा है, फोर मिल रहा है। That is अब क्या सिलेक्ट हो गया है, डी।